पार्सदों और मेर अमनीत कोर के बीजारी टकराव में उस समय नया मोड आया जब भारती जंता पार्टी के वरिष्ट पार्सद दुस्यंत भट ने आठ पार्सदों की सहमती से 16 जिंबर को अपने स्तर पर हाउस की मीटिंग बलाने का फैसला लिया है दुस्यंत भट ने कहा कि उन्हें स्ट्रीट लाइट की गड़वडियों की जाज करने की जिम्मेदारी दी गई थी जिसकी जाज पूरी हो चुकी है एवं जाज रिपोर्ट 16 जिंबर को हाउस की बैठक में रखी जाएगी जाज रिपोर्ट में क्या निसकर्स निकल कर आया ह यह रिपोर्ट जाहिर तोर पर हाउस की बैठक में सारजनिक की जाएगी इस संधर्व में 26 पारसदों को न्योता दिया गया है इसके अलावा उन्होंने संजय भाटिया और सहरी विधायट प्रमोध वीज मेर अमनीत कोर को भी निमंतरन भेजा है दुस्चंत भट के कार्य पारसद लोकेश नांगरूप, संजीव धहिया, पारसद पती असोक चाबडा, योगेश डावर, पारसद असोक कटारिया, वीजय जैन वे पारसद अस्वनी धिंगडा ने विस्तरित वारता की। गोर तलब है कि नगर निगम की बैठक लंबे समय से नहीं हो पा रही थी, जिस से पारसद बढ़के हुए थे, इसकी अलावा मेर की एक टिपनी से भी पारसद आहत है, उधर पारसद लगाता और दबाव बनाते आ रहे थे कि हाउस की बैठक बलाई जाए, ताकि नगर में रुके होई विकास कार्या को गती दी जासके, लेकिन अग्यात कारणों से हाउस की मीटिंग टलती आ रही थी, अब आस्त्रे चकित करते हुए आठ पारसदों ने 16 जिभंबर को हाउस की मीटिंग बलाने की कोल कर दी है, इसके लिए बकाइदा सभी पारसदों को पत्तर भ गीत हो सकती है, क्योंकि विधायक वे सांसद चाहती है कि हाउस की मीटिंग होने से पहले पारसदों और मेर के बीच गल फैमी को दूर करा दिया जाए, ताकि सोहार्द पुर्ण वातारों में नगर रिगम की बैठक संपन हो सके, क्योंकि सांसद संजय भाटिया नहीं चाह झाल